नमस्कार बच्चों आज हम आपकी विवसाईक अध्यान के पुष्टक के आठवे आध्याय विवसाईक विट्व के शुरोट का दूसरा भाग देखने जा रहे हैं आपको याद होगा कि इसके पहले भाग में हमने देखा था कि विवसाई में वित्त की क्या आवशक्ता होती है वो वित्त यानी पूंजी कितने प्रकार की होती है स्थाई वा कारी शेल पूंजी फिर हमने देखा कि वित्त के शुरोत कितने प्रकार के हो सकते हैं उन्हें अलग-अलग प्रकार से वर्गेकृत किया जा सकता है इसके बाद हमने एक-एक करके पांच मुख्य प्रकार के शुरोतों पर चर्चा की थी आज इस भाग में हम कुछ अन्य बहुत ही महत्वपूर शुरोतों पर चर्चा करेंगे तो आईए अपनी चर्चा को शुरू करते हैं एक ऐसे शुरोत से जो ना केवल बहुत ही महत्वपूर है बलकि शायद वो सबसे ज़ादा प्रसिद्ध शुरोत भी है आप सबने शेयर यानि अन्शो या शेयर मार्केट का नाम सुना होगा आज हम सबसे पहले बात उनहीं की करेंगे अन्शो का निर्गमन यानि शेयर इशू करना या जारी करना जब एक कमपनी अन्श जारी करके पूंजी एकत्र करती है तो उसे अन्श पूंजी कहा जाता है अब सवाल यह है कि अन्श क्या होते है अंश का मुख्यता अर्थिया है कि जब एक कम्पनी की कुल पूंजी को छोटे-छोटे हिस्सों में विभक्त किया जाए बाटा जाए तो हर एक छोटा हिस्सा एक अंश कहलाते हैं माल लेते हैं, एक कम्पनी की पूंजी दस लाख रुपए की है, वो अपने इस पूंजी को एक लाख छोटे टुकड़ों में बाट रही है, तो इससे हर एक टुकड़ा दस रुपए का बना, तो हम कह सकते हैं कि कम्पनी की पूंजी एक लाख अंशों की है, और हर एक अंश क मूल्य 10 रुपए है जिन लोगों के पास कंपनी के पुन्जी के अंश यानि हिस्से होते हैं वो कंपनी के अंश धारक कहलाते हैं अब मुख्यत है अंशों को दो प्रकार में वर्गी कृत किया जाता है सम्ता अंश वपूरवादिकारंश सम्ता अंग्रेजी में हम एक्विट अंश कहा जाता है समता अंश धारकों को कम्पनी का असली स्वामी कहा जाता है जबकि पूर्वादिकार अंश हालकि अंश धारक होते किन्तों ने कम्पनी के स्वामी नहीं कहा जा सकता पूर्वादिकार अंशों का नाम पूर्वादिकार इसलिए रखा गया है क्योंकि इन्ह या इनके अंशधारकों को समता अंशधारकों से पहले लाभांश प्राप्त होता है वह जब कंपनी पूंजी वापस कर रही हो जब कंपनी बंध हो और पूंजी को वापस किया जा रहा हो तब पहले पूर्वादिकार अंशधारकों को पूंजी मिलती है फिर बचने पर ही समतांशधारकों को, तो इस प्रकार के दो अधिकार इने प्राप्त है, पहले लाभ मिलने का वो पहले पूंजी मिलने का, इसलिए इने पूर्वाधिकार अंश का जाता है, इनकी एक और विशेषता यह है, कि पूर्वाधिकार अंशों पर अंशधारकों क मिलता है वह कोई निश्चित दर पर भी नहीं मिलता सम्ता अंशधारकों को यदि कंपनी को लाब है तो लाब मिलेगा नहीं है तो नहीं मिलेगा जबकि पूर्वा अधिकार में ऐसा नहीं है उन्हें इस्था ही लाबांच मिलता है चाहे कंपनी किसी भी स्थिती में हो सम्ता अंशधारकों की पूंजी भी बाद में वापिस की जाती है लेकिन सम्ता अंशधारक कमपनी के असली मालिक होते हैं इसका फायदा यह है कि उन्हें कमपनी में मताधिकार प्राप्त होता है वो कमपनी के निर्णेव में हिस्सा ले सकते हैं के प्रबंदन में हैशा ले सकते हैं व जब कंपनी अच्छा काम करती है अच्छा लाभ कमाथी है खूब ज्यादा लाभ कमाती है तो ऐसे में इनको लाभ भी ज्यादा मिलता है उसकी कोई नहीं है इसलिए के बदल ये कंपनी को बहुत ज्यादा लाब होता है इन्हें भी बहुत ज्यादा लाभांच मिलेगा यह फाइदा है सम्ता अंच धारकों का अब आईए एके करके हम दोनों के फाइदेव नुकसानों पर और चर्चा करें यदि हम पहले सम्ता अंच की बात करें तो यह जैसा कि मैंने कहा उन्ने वेशकों के लिए हैं जो जोखी मुठाने को तयार हैं जैने पता है कि हम जोखी मुठाएंगे तो हमें अधिक आय या लाभांच मिल सकता है Company के लिए फायदा यह होता है कि Company पर इसका कोई निश्चित भार नहीं होता है क्योंकि अंचधारकों को लाभांश देना अनिवार यह नहीं है Company जब चाहिए लाभांश दे या ना दे तो इससे Company पर एक भार उत्पन नहीं होता तीसरा समता पूंजी स्थाई पूंजी मानी जाती है यानि इसे वापस नहीं करना पड़ता है इसे केवल कंपनी के समापन पर ही लोटाया जाता है चौथा समता पूंजी कंपनी की साख बनाती है यदि एक कंपनी में समता पूंजी जादा है अच्छी है तो भविश्य में रिणदाताओं के अंदर इसमें विश्वास्त पैदा होता है अंत में कम्पनी के संपत्तियों पर भी इसका कोई प्रबार नहीं पड़ता है इसके पश्चात यदि हम सीमाओं पर चर्चा करें तो ऐसे निवेशक जो नियमित आये चाहते हैं उनके लिए सही नहीं है क्योंकि इसमें जोखिम है कभी जादा कभी कम आये दूसरा इन अंशों पर जो लागत कम्पनी के लिए आती है वो अन्य शुरोतों से जादा आती है का मतादिकार वह आये कम हो जाता है इसके अलावा इस माध्यम से कोश एकत्र करने में अधिक आपचारिकताएं होती हैं जिसकारण इसमें प्रक्रियात्मक अब आईए इसके बदले हम पूर्वा दिकार अंशों के लाब हुआ हानियों की बात करें सबसे पहला अंशधारकों के लिए यह एक नियमित आये का शुरूत बनता है वह सुरक्षित होता है इसलिए ऐसे निवेशक जो कम जोखिम में नियमित आये चाहते हैं यह उनके ना रहता है ऐस यह उनके लिए फाइदे की बात हो गई क्योंकि पूर्वा दिकार अंशधारों को पर एक निश्चित लाभांश देना होता है ऐसे में जब कंपनी अच्छा चल रही हो अच्छा काम कर रही हो तो उसके लिए फाइदे की बात हो जाती है कि क्योंकि इन्हे इशकों के लिए उपिक नहीं है जो अधिक आय कमाना चाहते हैं जोखिम उठाकर दूसरा इन अंशों की निर्गमन पर कंपनी की संपत्तियों पर मालिकों का दावा कम हो जाता है क्योंकि इन पर संपत्तियां कई बार जमा करानी पड़ती हैं तीसरा इन अंशों पर लाभां तो यह कमपनी के लिए और ज्यादा मुसीबतें खड़ी कर देते हैं तो बच्चों यह थे हमारे अंश पूंजी वह उसके प्रकार वह दोनों प्रकार के अंशों के लाभ वहानिया अंशों के अलावा दीर्ग अवदी की पूंजी एकत्र करने का एक और बड़ा श्रोत है रिणपत्र अंश भी दीरगवदी के लिए होते हैं रिणपत्र भी दीरगवदी के लिए होते हैं फरक यह है कि अंश कंपनी के अंशधारक कहलाते हैं उनमें से मुखेतर जो समता अंशधारी है वो कंपनी के मालिक कहलाते हैं जबकि रिणपत्र जब कंपनी जनता से लेत को तयार हो क्योंकि इसके उपर स्थिरदर से व्याज देना पड़ता है कंपनी द्वारा जारी रिणपत्र कंपनी द्वारा लिए गए रिण की एक प्रकार से स्विकृति है जब कंपनी रिण लेती है तो बदले में लोगों को रिणपत्र जारी कर देती है जो इस बात की स् जाते हैं मुख्यता यदि इसके चार वर्गों की बात करें तो पहले वर्ग में सुरक्षित वा असुरक्षित रिंपत्र होते हैं ऐसे रिंपत्र जिनके बदले में कमपनी अपनी संपत्तियों को जमा करवाए संपत्तियों को गिर्वी रखवाए उन्हें सुरक्षित कर पारी तो संपत्यों की विक्री करके भी बुक्तान किया जा सकता है जबकि इसकी विप्रीत जिन रिणपत्रों के बदले में कोई संपत्ती जमा नहीं की जाते हैं उन्हें असुरक्षित रिणपत्र कहा जाता है दूसरा पंजीकृत वह वाहक रिणपत्र ऐसे रिणपत्र जिनके रिन दाताओं ये रिन पत्र धारकों का नाम कमपनी के रजिस्टर में पंजिकरित है वो उन पर अंकित है उन्हें पंजिकरित रिन पत्र कहते हैं इन्हें हस्तांतरित भी करना आसान नहीं होता वहक रिणपत्रों पर किसी रिणधारक का नाम नहीं होता कमपनी के रिकॉर्ड में भी उन्हें नहीं लिखा जाता इसे किसी को भी दिया जा सकता है जिसके भी हाथ में वो पत्र है वो पत्रधारक या रिणपत्रधारक कहला सकता है ये थे पंजिक्रित ववाहक रिणपत्र इसके अलावा होते हैं परिवर्तनिय वग्यर परिवर्तनिय रिणपत्र जिन रिणपत्रों को भविष्य में अन्षों में परिवर्तित किया जा सकता है जिसमें कंपनी एक प्रकार का अवसर देती है कि उन्हें अन्षों में परिव परतित नहीं किया जा सकता ऐसे उन्हें गैर परिवर्तनिय रिणपत्र कहते हैं इसके अलावा प्रथम वद्वित्य रिणपत्र जिन रिणपत्रों का भुकतान दूसरे रिणपत्रों से पहले होता है उन्हें प्रथम रिणपत्र कहते हैं और जिनका भुकतान बाद में होत द्वुद्यी रिंठा की तो यह कुछ सरल वर्गी करंथा रिंठाउं का अलग-अलग गुड़ों के हिसाब से सुरक्षित असुरकषित पंजिकृत वहक परिवर्त्रूऎं गैर परिवर्त्रिंठ वप्रथम और द्वित्य रिन पत्र आईए बात करते हैं कि रिन पत्रों के क्या लाब हो क्या हानिया है सबसे पहला लाब यह है कि यह निवेशकों के लिए कम जोखिम में स्थिर आयका एक बहुत बढ़िया शुरोत पाना जाता है दूसरा रिंपत्र स्थिर प्रभाव कोश होते हैं यह कंपनी के लाब में भागिदार नहीं होते हैं इन पे इक स्थिर ब्याज ही देना पड़ता है तो कंपनी के लिए एक परकार से अच्छी बात होती है जब कंपनी अच्छा लाब कमा रही हो तो उसे जादा लाब में हिस्सा नहीं देना पड़ेगा रिनपत्र का निर्गमन उस वक्त उप्युक्त माना जाता है जब कंपनी की बिक्री अच्छी हो उसकी आइस्थिर हो क्योंकि ऐसे में कंपनी बड़ी सरलता से ब्याज का बुक्तान कर पाएगी वह समय पढ़ने पर रिनपत्रों को भी वापस दे पाएगी बुक्तान कर पाएगी यदि कंपनी की बिक्री अच्छी ना हो आइस्थिर ना हो तो ऐसे में यह खतरनाक हो सकते हैं क्योंकि यदि ऐसे में कंपनी में रिनपत्र जारी कर दिये तो लाब ना होने पर भी व्याज देना पड़ेगा पैसे ना होने पर भी भुक्तान करना पड़ेगा चौथा क्योंकि रिनपत्रों में मताधिकार नहीं मिलता इसलिए इससे कंपनी के स्वामियों या समता अउचधारकों के नियंतरण पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता यह उनके लाब की बात है यदि इसकी कमयों की बात की जाए तो सबसे पहली बात तो यह है कि कंपनी के ओपर एक स्थिर भार पैदा हो जाता है कम्पनी की आये चाहे घटे या बढ़े उसे इस पर ब्याज देना पड़ता है दूसरा यदि रिन पत्र वापस किये जाने हैं तो जब उन्हें वापस करने की बारी उसका समय आएगा और उस वक्त यदि कम्पनी की वित्तिय स्थिती सही ना हो तो कम्पनी के लिए बहुत मुसीबत खड़ी हो जाती है तीसरा प्रति एक कम्पनी की रिन लेने की एक निश्चित शमता होती है यदि एक कम्पनी पहले से ही रिन ले चुकी है रिन पत्र जारी कर चुकी है तो इसके पास आगे रिन लेने की शमता कम हो जाती है ये कुछ मुख्य कमिया थी रिणपत्रों की तो अंश वर रिणपत्र ये दोनों ही इस अध्याय के सबसे प्रमुख बिंदू हैं वित्त के सबसे प्रमुख शुरोतों में से हैं क्योंकि ये दीर्गकाल में काम आते हैं अब इसके अलावा वानित्जिक बैंकों पर भी चर्चा करना बनता है क्योंकि ये बहुत ही जादा एक आम वा प्रसिद्ध श्रोत है रिण जुटाने का लेकिन यह ध्यान रखना होगा कि वानित्जिक बैंक जादा तर मध्यम अवधी केर्ण ही प्रदान करते हैं विवसाय में जब भी धन के आवशक्ता होती है तो बैंक से मिलने वाला ये धन पहले दिमाग में आता है ये एक बहुत ही आम वा सरल श्रोत माना जाता है कंपनिया कई बार सीधा बैंकों का रुख करती हैं जब उन्हें रिण चाहिए होता है तो बैंकों से रिण प्राप्त करने के कुछ लाब हैं कुछ हानिया इसकी भी है यदि हम लाबों पर चर्चा करें तो सबसे पहला तो यही है कि इसमें जब भी कंपनी को ज़रुरत पड़ती है तो बैंक के पास कम से कम इस बात की गारंटी होती है कि रिण मिल जाएगा समय पर उपलब्द हो जाएगा दूसरा, बैंक उधार लेने वाले लोगों की या कमपनियों की जानकारियों को भी गुपत रखते हैं इससे व्यवसाई की गोपनियता बनी रहती है तीसरा, बैंक से रिंड लेने के बतले में कोई विवरन पत्र, कोई अभी गोपन जैसी लंबी चोड़ी प्रक्रिया नहीं करनी पड़ती है तो एक सरल छोटी प्रक्रिया होती है लेकिन बैंक को उसे रिंड लेने के भी कमिया है सबसे पहला इसमें छोटी या मद्य मवधी का ही रिंड मिलता है दूसरा, बैंक बहुत जाच परताल करने के बाद संपत्यों को जमानत या गिर्वी में रखने के बाद ही रिंड देते हैं कई बार तो वेक्तिकत संपत्य मांग लेते हैं कुछ मामलों में तो बैंक के रिंड देने के बदले में कठिन शर्ते लगा देते हैं जैसे वो कई बार बंधक रखे गए या गिर्वी रखे गए माले संपत्य की भिकरी पर शर्त लगा देते हैं नहीं बेचा जा सकता होने ऐसे में वेवसाई के संचालन में दिक्कतें पैदा हो सकती हैं अब जिस प्रकार बैंक हैं उस प्रकार सरकारों ने कुछ अन्य वित्य संस्थान भी बनाए हैं केंद्रे स्तर पर केंद्रे सरकारों ने राज्य स्तर पर राज्य सरकारों ने दोनों ने ऐसे कई संस्थान बनाए हैं जो लोगों को स्वामित्व पूंजी वरिंगत पूंजी दोनों प्रकार की पूंजी लंबी अवधी वमध्य अवधी दोनों प्रकार की अवधी के लिए प्रदान करते हैं तो यह काफी जादा लचीले तौर पर रिंड प्रदान करते हैं वो हर प्रकार का रिंड लंबी मध्य अवधी दोनों अवधियों के लिए देते हैं ये वानिजिक बैंकों के पूरक भी कहे जाते हैं क्योंकि जहाँ जहाँ वानिजिक बैंक रिंड नहीं दे पाते जिन छेत्रों में जिन प्रकार के वेवसायों में या जिन तरह के लोगों को वानिजिक बैंक रिंड नहीं दे पाते कई बार उनका आखरी साहरा ये वित्य संस्थाएं ही होती है सबसे अच्छी बात ये होती है कि ये वित्य संस्थाएं केवल रिंड नहीं देती बलकि ये विवसायों को कई प्रकार के प्रसिक्षण वो सलाह भी देती है ये उन छेत्रों में रिंड देती हैं जहां बैंक नहीं होते इस प्रकार ये देश के ओध्योगिक विकास में बहुत जादा सहायता करते हैं इसलिए इन्हें विकास बैंक भी कहा जाता है ऐसे वित्य संस्थानों के मुख्य लाब हैं कि सबसे पहले तो ये दीरग अवधी के रिंड भी उपलब्द कराते हैं जो कि बैंकों से नहीं मिलता दूसरा ये रिंड उपलब्द कराने के अलावा फर्मों को वित्य प्रबंदन संबंधी वो कई तकनीकी सलावी देते हैं तीसरा जब कोई फर्म किसी ऐसे वित्य संस्थान से किसी ऐसे विकासी संस्थान से रिंड लेती है तो उनकी उस फर्म की बाजार में साख बढ़ जाती है क्योंकि यदि इस व्यवसाय को ऐसे किसी संस्थान रिंड दिया है उसका मतलब है कि उस वित्य संस्थान का इस वेवसाय पर भरोसा है यह भरोसा बाजार में भी नजर आता है और बाजार में इसकी साख बढ़ जाती है यह संस्थान रिनों का भुकतान भी सरल किष्टों में लेते हैं तो इससे वेवसाइप पर भार भी थोड़ा कम पड़ता है हाला कि इसकी भी कुछ कमिया है जैसे कि कई बार इन वित्य संस्थानों के रिंड देने की कड़े मांदंड होते हैं इनकी आपचारिक्ताय बहुत जादा होती हैं प्रक्रिया ये लंबी होते हैं तो बहुत लंबा समय हो जाता है वो खर्चीली प्रक्रिया बन जाती है दूसरा इन संस्थानों द्वारा रिंड लेने वाली कमपनियों पर कई बार कई प्रतिबंद लगाये जाते हैं जैसे कि वो कितना लाभांश दे सकते हैं संपत्यों का इस्तिमाल कैसे कर सकते हैं ऐसे प्रतिबंद भी कमपनी के लिए मुश्किल पैदा करते हैं वो तीसरा कई बार ऐसे संस्थान रिंड लेने वाली कमपनी के निदेशक मंडल में बोर्ड अव डारेक्टर में अपने प्रतिणी बिठा देते हैं जो कि कमपनी के निदे लेने की शमता उपर कमपनी के अधिकारों पर अंकुष लगाते हैं यह भी कई बार एक बहुत बुरी बात मानी जाती है तो इन कमियों और लाब आदी को देख कर हमें निदे लेना चाहिए कि हमें वित्य संस्थानों के पास जाना है कि नहीं जाना और केवल वित्य संस्थान ही नहीं जितने भी श्रोतों के हमने बात किये मैंने पिछले भाग में भी आपको कहा था कि हमें इन सभी श्रोतों के लाब और कमियों को देखना है ना किवले विद्यार्थी के रूप में आपको देखना है बलकि आगे जाकर वेबसाय के रूप में भी यह देखना जरूरी है कि किस शुरोत के क्या लाब हो क्या कमिया है क्योंकि उसी आधार पर यह फैसला लिया जा पाएगा कि किस शुरोत से हमें पैसा या पूंजी लेनी चाहिए क्योंकि एक बार हम पूंजी ले लेते हैं खास कर बड़ी पूंजी वो बड़े समय के लिए तो उसके बहुत सारे परणाम वेबसाई को भुगतने होते हैं तो हम ये चाहेंगे कि वो परणाम अच्छे ही हो इसके अलावा अभी तक जितने भी शुरोतों पर हमने चर्चा की है उस पर हमने घरेलू परिपेक्ष में चर्चा की यानि भारत में देश के अंदर हमें यदि हमारे वेबसाई को पूंजी चाहिए तो हम इन शुरोतों के तरफ जा सकते हैं लेकिन जब से वैश्वी करण हुआ है तो वैश्वी करण केवल उद्योगों का वस्तूओं और सेवाओं का ही नहीं हुआ बलकि वित्य सेवाओं का वैश्वी करण भी हुआ है अब ऐसे बहुत सारे अंतराष्ट्रिय शुरोत हमारे सामने खुल गए है जिनके माध्यम से हम अंतराष्ट्रिय संस्थाओं से रिंड प्राप्त कर सकते हैं ऐसे संस्थाओं में वानित जीक बैंक आते हैं विदेशी वानित जीक बैंक जिने हम कहेंगे अंतराष्ट्री एजिंसिया आते हैं अंतराष्ट्री विकास बैंक आते हैं वो अंतराष्ट्री पूंजी बाजार या शेर मार्केट भी आता है जब अंतराष्ट्री पूंजी बाजार की बात की जाती है तो तीन बड़ी ही रोचक चीज़ें इसमें हमें ध्यान रखनी होगी कि जब कोई एक कमपनी विदेश में जाकर वहाँ पर पूंजी जारी करती है तो वो बदले में एक विशेश रसीद वहाँ पे पूंजी धारकों को देती है ऐसे अलग-अलग तरह के रसीद आज दुनिया में पाई जाती है जन्में से सबसे पहली है अंतराष्ट्री जमारसीद Global Depository Receipt GDR जब, यदि इसे भारत के परिफेक्ष में देखा जाए तो जब कोई भारतिय कमपनी किसी भी विदेश या विदेशी पूंजी बाजार में जाकर वहाँ अपनी कमपनी की पूंजी जारी करना चाहती है तो वो पूंजी धारकों को बदले में एक रसीद देती है पुन्जी धारक उस रसीद के बदले में कभी भी जबी भी वो चाहें तो नियत पुन्जी या अंश प्राप्त कर सकते हैं यह रसीद अंतरास्ट्य जमारसीद कहलाती है क्योंकि भारतिय कमपनी विदेशों में पुन्जी जारी करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकती है इसी प्रकार अमेरिका में अमेरिकी कमपनियों के लिए अमेरिकी जमारसीद होती है वह इसी का एक भारतिय स्वरूप भी है जिसे भारतिय जमारसी दिया Indian Depository Receipt IDR कहा जाता है इसका इस्तेमाल विदेशी कंपनियों द्वारा भारत के पूंजी बाजार में अपनी पूंजी जारी करने के लिए किया जाता है ठीक उसी प्रकार से जैसा हमने भारतिय कंपनियों के लिए देखा कि जब कोई विदेशी कंपनी भारत में आके पूंजी जारी करती है तो वो भारतिय निवेशकों को एक रसीद देती है इस रसीद के द्वारा भारतिय निवेशक कभी भी बाद में उस कंपनी की अंश प्राप्त कर सकते हैं इस से भारतिय जमारसीद IDR कहा जाता है तो ऐसे अनेकों शुरोत अब उभर के आये हैं जिनके द्वारा एक भारतिय कंपनी या कोई भी कंपनी विदेशों से अंतराश्टी तोर पर भी वित्य प्राप्त कर सकती है तो बच्चों इस अध्याय में हमने बहुत सारे शुरोत देखें इन सभी शुरोतों में कई बार बच्चों को याद रखने में समस्या हो जाती है मेरी सला यह है कि आप एक एक करके इन शुरोतों के बारे में पढ़े इनका अर्थ समझने के बाद आप कीवल इनके कुछ तीन-चार मुख्ये लाब और मुख्ये कम्यों को लिख कर याद करें क्योंकि यह एक बहुत ही महत्वपूर अध्याय है इस अध्याय में सीखी गई बातों को आप आगे भी कई बार उप्योग करेंगे आने वाली कक्षाओं में भी इसलिए मैं आशा करता हूँ कि आज के इस भाग में और इस पूरे अध्याय में जो भी हमने सीखा वो आपको अच्छे से समझाया होगा आज के लिए इतना ही धन्यवाद करने आने व्याओं में आपको करत में ऑने हम ऑने ही जो आइफ करो आपको